हेलो दोस्त, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे और मेरा वीडियो आप देख रहे होंगे, आपको पसंद भी आ रहा होगा। यदि पसंद नहीं आएगा तो डिसलाइक करिएगा और पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। क्यों? क्योंकि भारत में मुझे राष्ट्रीय एकता अखंडता को स्थापित करना है और शांति व्यवस्था को लाना है और लोगों को मोटिवेशनल भी करना है। ये आपका एक तरीके से मूल कर्तव्य है। अपने मूल कर्तव्यों का पालन करना हर देशवासी का कर्तव्य बनता है और ये एक सच्चे नागरिक की पहचान होती है। ठीक है, तो आइए आज एक नए वीडियो के साथ, वीडियो को लेकर हम उपस्थित हो रहे हैं। नया वीडियो हम इसको देख लेते हैं। ए मेरे दोस्त, इस दुनिया में ऐसे भी लोग होते हैं जो हज़ारों दिलों को आबाद करते हुए हज़ारों जख्म खाते हैं, लेकिन आखिरी जख्म वह खाने से इसलिए इनकार कर देता है ताकि वह जिंदा रह सके और उन लोगों को बता सके जो जख्म खाने के बाद संभलने और उपचार कर, उपचार के बारे में पता नहीं होता है। इसलिए ए दोस्त, खुद के सपने के टूट जाने पर यदि लाखों के सपने पूरे हों तो अपना सौभाग्य समझना, न कि दुर्भाग्य समझना। ओके, तो अब इसी को, इस जो कोटेशन दिया है, इसी के भावों को मुझे समझना है। आखिर में इस कोटेशन का भाव क्या है, आप भी इस चीज़ को एनालिसिस करिएगा। ये मेरा अपना जो अनुभव है, जो अनुभव मैं अपने जीवन में प्राप्त किया है, जो अनुभव हम अपने पुस्तकों से प्राप्त किया है और उस, उन पुस्तकों में जो थॉट हैं उनसे प्राप्त मैं किया हूँ, उन्हीं को मिलाकर विचारधाराओं से हमने ये कोटेशन तैयार किया है और इसी कोटेशन को आपके सामने प्रस्तुत किया है। ठीक, तो पढ़ने के बाद, मेरे एनालिसिस करने के बाद आप भी अपना इस पर दृष्टिकोण रखिएगा, विचार करिएगा। ठीक है, तो जो मैंने सीखा है वो चीज़ मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। इस चीज़ को ध्यान देना, इस चीज़ को ध्यान देना। देखिए इसका जो भाव है, इसका भाव ये है कि देखिए हमारे समाज में, हमारे समाज में कई प्रकार के व्यक्ति होते हैं, कई प्रकार के व्यक्ति होते हैं और इन प्रकार के व्यक्तियों में जो संबंध होता है वो अलग-अलग टाइप का होता है, अलग-अलग टाइप का होता है। तो उसमें से कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं कि जो बहुत भावुक टाइप के होते हैं, जो दूसरे की खुशी में अपनी खुशी समझते हैं, कुछ ऐसे टाइप के व्यक्ति होते हैं। और कुछ ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो दूसरे को खुशी को छीनकर अपनी खुशी बनाना चाहते हैं। और कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो ना दूसरे की खुशी छीनते हैं और ना अपनी खुशी को छीनने देते हैं। कुछ ऐसे टाइप के भी व्यक्ति होते हैं।
तो इन्हीं आधार पर हम देते हैं। लेकिन जो दूसरे को खुशी में अपनी खुशी समझते हैं, ऐसे व्यक्ति के संदर्भ में हम यहाँ बात करेंगे। एक टॉपिक को लेकर यहाँ पे हम बात करेंगे। जो दूसरे की खुशी में अपनी खुशी समझते हुए कार्य करते हैं, उन्हीं के संदर्भ में ये बातें कही गई हैं, जिसका मुझे एक्सप्लेनेशन करना है। तो आइए देखते हैं इस चीज़ को। देखिए, कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं, कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जैसे हम आपको ये बता दें कि इस चीज़ को यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, यहाँ पे हम मान लेते हैं जो हमारा समाज है, जो हमारा समाज है, इस समाज में दो टाइप के मैं व्यक्ति आपको ले लेता हूँ, तीन टाइप के ले लेता हूँ। एक व्यक्ति एक व्यक्ति जो संबंध बनाता है जिसके अंदर प्रेम का बीज हो। किसका बीज हो भाई? प्रेम का बीज हो। और एक व्यक्ति ऐसा होता है जिसके अंदर जिसके अंदर स्वार्थ का भाव हो। और एक व्यक्ति ऐसा होता है जिसके अंदर अंधविश्वास हो। क्या हो भाई? अंधविश्वास हो। ये तीनों व्यक्ति समाज में अपना संबंध स्थापित करना चाहते हैं। तो जो अंधविश्वास टाइप के व्यक्ति होते हैं, ऐसे व्यक्ति को हम भोले व्यक्ति कहते हैं। भोला, भोला व्यक्ति मतलब जिसको एक तरीके से अच्छा और बुरा करने के, अपनी अच्छाई और बुराई के बारे में एनालिसिस करने की कोई समझ नहीं होती है। जो उससे प्रेम से बोल दे वो उसी को अच्छा मान लेता है, उसी को कहते हैं हम अंधविश्वासी या भोला व्यक्ति कहते हैं। वो सब पर आंख मूंद के विश्वास कर लेता है, बस शर्ते कोई उससे प्यार से बोल दे। और एक व्यक्ति ऐसा होता है इस समाज में जो स्वार्थी टाइप का होता है। और स्वार्थी टाइप में दो टाइप, एक टाइप वो व्यक्ति होता है जो अपनी खुशी के लिए जीता है, लेकिन ये किसी दूसरे की खुशी को नहीं छीनता है। और एक व्यक्ति वो होता है जो अपने को खुश रखने के लिए दूसरे की भी खुशी छीनना पड़े तो चलेगा। क्लियर? और एक व्यक्ति वो होता है जो के अंदर प्रेम का भाव होता है, प्रेम का भाव होता है। भाव तो सब में होंगे, सब में व्यक्ति होंगे, अंधविश्वासी वाले भी व्यक्ति में भी होंगे, स्वार्थी वाले में भी व्यक्ति में होंगे, और स्वार्थी वाले में दो टाइप के उसमें भी भाव हैं, और जो प्रेम वाला व्यक्ति है उसमें भी भाव है। भाव तो सब में है, लेकिन भाव का जो स्वरूप है उसके अंदर वो अलग-अलग होता है, अलग-अलग होता है। तो जिसके अंदर ये प्रेम का भाव है ये प्रेम का भाव है। तो जिसके अंदर प्रेम का भाव होता है, उसको हम ज्ञानी व्यक्ति कहते हैं। अपने अनुसार प्रेमी व्यक्ति, जो प्रेमी व्यक्ति होता है, आप प्यार मोहब्बत और मोह वाली बात मैं नहीं कह रहा हूँ, प्रेमी वाली जो मैं अपने पहले वीडियो में कहा है, जिसको धर्म का ज्ञान हो जाए वही सबसे बड़ा प्रेमी व्यक्ति कहलाता है। उसको आप स्वार्थ या मोह से मत जोड़ना। जिसको मेरे अनुसार, मेरे दृष्टि में प्रेमी व्यक्ति वो है जिसको ज्ञान हो जाए, जिसको आत्म साक्षात्कार हो जाए, जिसको निर्णय लेने पर किसी के ऊपर निर्भर न होना पड़े, वो प्रेमी व्यक्ति है। जो हर कार्य करने से पहले ये जानता है कि इसका परिणाम ये हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, और इसके होने पे क्या मुझे करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस चीज़ का उसको आभास हो। और करते समय जिसके साथ वो संबंध बनाता है उसका साइको भी वो कहीं ना कहीं जानता रहता है, फिर भी वो करता है। लेकिन किसी के बारे में तो हंड्रेड परसेंट आप साइको के बारे में तो पता नहीं लगा सकते हैं कि किसी दिल में क्या चल रहा है, किसी के बारे में नहीं लगा सकते हैं प्रत्यक्ष रूप से, और आप एक मशीन तो है नहीं। लेकिन हाँ, अगर प्रेम के उच्च कोटि को प्राप्त कर लेते हैं, प्रेम को एक पौधे के रूप में तैयार कर लेते हैं, तब पता कर सकते हैं। लेकिन जब आप बीज के रूप में हो, बीज यानी अभी शुरुआती स्टेप में, तो आपको पता करना जरा मुश्किल होगा। तो यहां पे देखते हैं, जो जिस व्यक्ति के अंदर अभी अभी प्रेम का भाव जागा हुआ है, यानी कि ज्ञान का भाव जागा हुआ है, ये व्यक्ति ऐसा होता है कि जो दूसरे की खुशी में अपनी खुशी समझता हो, दूसरे की खुशी में अपनी खुशी समझता हो। तो इसका मतलब इसके अंदर प्रेम का भाव जाग गया है। मेरा जो टॉपिक है इसी के संदर्भ में है, इसी के संदर्भ में है। इस, ए मेरे दोस्त, इसका भाव है, ए मेरे दोस्त, इस दुनिया में ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो हजारों जख्म खाने के बाद भी आखिरी जख्म खाने से इसलिए इनकार कर देता है ताकि जो जख्म खाए हैं उनको वो संभाल सके और उपचार कर सके। अब ये किसके संदर्भ में कहा गया है? ये जो ये प्रेम के बीज, जो प्रेम का ये जो बीज वाला भाव है, इसके संदर्भ में कहा है। तो संभालेगा कौन? जो प्रेम के उच्च कोटि को प्राप्त कर लिया होगा, यानी कि पौधा, वृक्ष, आप कह सकते हो ओ वृक्ष, ओ वृक्ष।
जो बेचारे शुरू शुरू में जिनके अंदर मानव कल्याण करने की भावना आई, उनके अंदर एक मोटिवेशनल, इंटरनल मोटिवेशनल आया कि दूसरे को खुश किया जाए, लेकिन लेकिन होता क्या है, वो ढेर सारे जख्म खा लेते हैं, ढेर सारे जख्म खा लेते हैं। तो ऐसे स्थिति में उस वह व्यक्ति एक जख्म खाने से इनकार कर देता है। क्यों? क्यों वो एक तरीके से अपने आप को तटस्थ बना लेता है? क्यों अपने आप को तटस्थ बना लेता है? तब उसको ये एहसास होता है कहीं ना कहीं कि हम अपना एक ऐसा यूनियन बनाएँ जिसको मेरी ज़रूरत हो और उस, उसके लिए मेरी ज़रूरत हो, यानी एक दूसरे की ज़रूरत हो। यहाँ पे जहाँ प्रेम का वृक्ष खिले, प्रेम का पौधा उगे, प्रेम का फूल खिले, ऐसे वातावरण का निर्माण करना है। लेकिन ध्यान रखना, यहाँ जो प्रेम करने का भाव जिस व्यक्ति का होता है, अगर ये जख्म खाया, हजारों लोगों से जख्म खाया, तो इसके अंदर कई तरीके के विचार उत्पन्न होते हैं, कई तरीके के विचार। पहला विचार, वो प्रेम की परिभाषा को ही खत्म कर दे वहीं से, क्योंकि वहीं उसके अंदर बीज जागा है। दूसरा विचार, जैसा लोग हैं वैसे की तरह वो भी बन जाए। तीसरा, वो उससे भी ज़्यादा खतरनाक बन जाए। चौथा, वो जख्म खाते खाते इतना ज़्यादा तनाव हो जाए कि वो मेंटली की अवस्था में चला जाए। और चौथा, वो आत्महत्या करने के लिए भी मजबूर हो सकता है। क्यों? क्योंकि अभी उसके अंदर प्रेम का बीज जागा है और लोगों की खुशी में अपनी खुशी समझता है, पौधा नहीं तैयार हुआ है। लेकिन इतनी स्टेप को अगर उसने बैलेंस कर लिया वो बीज, तो उसको पौधा बनने से कोई नहीं रोक सकता है। उसको पौधा बनने से कोई नहीं रोक सकता, दुनिया की कोई भी ताकत उसको नहीं रोक सकती है। और यही व्यक्ति दुनिया का सबसे बड़ा मोटिवेशनल बनता है। दो मिनट का लेक्चर देकर अच्छी अच्छी बातें कह देने से किसी के अंदर प्रेरणा का स्रोत नहीं जाग जाता है, वो तुरंत ही जागता है और तुरंत ही समाप्त हो जाता है। किसी के अंदर आपको प्रेरणा जगाना हो तो जमीनी स्तर से लेके चलो, उसके लिए कुछ समय लगता है, कुछ समय लगता है। तो जब ये पौधा जब वृक्ष तैयार हो जाए, ये पौधा जब वृक्ष तैयार, जो कल तक बीज था, लोगों से संबंध बनाया, लेकिन उसको जख्मे जख्म जख्मे जख्म मिलते गए, और आखिरी जख्म उसलिए उसने खाने से मना कर दिया क्योंकि अब वो जितने जख्म खाए उसमें बैलेंस स्थापित कर रहा है। क्या करें, इनके जैसा बने कि तनाव लेकर पागल बन जाएं, कि आत्महत्या कर लें, कि नहीं, मुझे अपने इरादों को कमजोर नहीं करना है। मेरे अंदर का जो बीज है मैं इसको एक बड़ा वृक्ष बनाऊंगा और मैं ये करके दिखाऊंगा। ये भाव उसके अंदर आता है, ये भाव। और ये जिसके अंदर भाव आ जाए वो अपने नज़रों में भी हीरो बनता है और समाज के भी हीरो में नज़रों में हीरो बनता है, प्रकृति की नज़रों में भी हीरो बनता है। और जिनके वजह से पूरा ब्रह्मांड का अस्तित्व है उसके भी नज़र में वो हीरो बनता है। वो सिर्फ चंद व्यक्तियों के बीच में हीरो बनने की कोशिश नहीं करता है, चमचागिरी नहीं करता है, चापलूसी करने की नहीं, वो एक्चुअल में हीरो बनने की कोशिश करता है, डुप्लीकेट हीरो बनने की कोशिश नहीं करेगा। लेकिन वो व्यक्ति वही करेगा जिसके अंदर प्रेम का बीज पौधे के रूप में तब्दील हो जाएगा। वो करेगा, क्यों करेगा? क्योंकि जो सिचुएशन मेरी थी कि एक समय ऐसा आया था कि हम उनके जैसा बन जाएं या आत्महत्या कर लें, या तो फिर हम रोगी बन जाएं या तो पागल बन जाएं, यानी कि विचलन की स्थिति चलती है, संक्रमण की स्थिति चलती है। तब यहीं पर व्यक्ति वो अपना समाज थोड़ा सा संकुचित करता है और ये वो एक ज्ञान की खोज में निकल जाता है, चिंतन करता है। ज्ञान की खोज का मतलब वो सारी घटनाओं पर मंथन करता है और चिंतन करता है, और चिंतन करने के बाद अपने रूप में पौधे के रूप में तैयार करता है। और जब वो तैयार कर लेता है तो जो व्यक्ति के स्थिति में ये मन उत्पन्न होता है, जो अपराध में जाना चाहते हैं, जो रोगी बनना चाहते हैं, उनके लिए वो छाया का काम करता है, यानी कि उनके लिए वो मोटिवेशनल का कार्य करता है, ताकि वो जिंदा रह सके और अपने इरादों को मजबूत बना सके और अपने आप को गति देते रहे। कोई समझे या ना समझे, कोई माने या ना माने, लेकिन जो सही है आपको वही करना चाहिए, वही करना चाहिए। अगर आपको इस वीडियो पर, मेरे लेक्चर पर और इसके अलावा कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आप सुझाव दीजिए, आपके सुझाव का मैं स्वागत करूंगा। लेकिन जो मुझे इस अपने जो मैंने अनुभव किया और इस अनुभव के बाद जो किताबी शिक्षा के माध्यम से, जो पढ़ाई के माध्यम से जो मैंने चीज़ पाया, वो चीज़ों को मैं अपने विचारधाराओं के रूप में, कोटेशन के रूप में प्रस्तुत किया। मेरा मानना यह है कि किसी किताबों के पढ़ लेने से, तथ्यों की याद कर लेने से, किसी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको उच्च डिग्री प्राप्त नहीं हो पाती है।
नौकरी क्या है? नौकरी पुरुषार्थ का सिर्फ एक साधन है, एक। लेकिन पुरुषार्थ बनने के लिए आपके अंदर चार चीजों को बताया गया है। तो इसलिए कभी इकोनॉमिक के चक्कर में अपने आप को बाकी चीजों को पीछे मत छोड़ देना। और आप सही हैं तो वो कहीं भी नहीं जाएगी। जो सही है वो करो, अपने अंदर पुरुषार्थ की भावना लेकर आओ। और ये पुरुषार्थ तब आएगा जब आपके अंदर प्रेरणात्मक भावनाएं उठेंगे। तो ये मेरे दोस्त, इसी शब्दों के साथ मैं अपने इस वीडियो का यहीं पर समापन कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अच्छा नहीं लगे तो भी डिसलाइक करिएगा और इसको सब्सक्राइब करिएगा। ऐसा करके आप मेरे मोटिवेशनल को और बढ़ाइए और ख़ुद अपने आप को इस क्षेत्र में लाइए। तो जो मेरा सपना है, मेरा सपना जो है ड्रीम ऑफ भारत, इसमें आप भी अपना सहयोग दीजिए। ये आपका मूल कर्तव्य है। मूल कर्तव्य का मतलब ये कि जो मेरा धर्म, मेरा धर्म क्या है, संविधान है, आप इसका पालन करिए। कौन करता है कौन नहीं करता है इस पर मैं ध्यान मत दीजिए, लेकिन जिसने बनाया है, इस चीज को लाया है, तो इसका मतलब जो चीजें लाई गई है वो व्यक्ति वो जिया है। तो कम कम से उसकी आत्मा की शांति, शांति के लिए आप तो एक सच्चा नागरिक का कर्तव्य तो निभा सकते हैं। जहां कुछ अच्छा मिले जीवन में दोस्त, करने से कभी मत चूकना, क्योंकि अवसर कभी-कभी मौका देती है और उसको उस अवसर का अपना सौभाग्य समझना। आप मानो आपका शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है, असीम ऊर्जा है, असीम ऊर्जा, बस उसके अंदर जागृत करने की आवश्यकता है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जागृत करेंगे, निश्चित रूप से करेंगे। इसी के साथ जय भारत, जय हिंद।